Hello frinds, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। तो फ्रेंड्स बात करेंगे crypto मार्केट न्यूज़ के ऊपर में। तो चलो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले वाले न्यूज़ के ऊपर हम बात करें तो यहाँ पर बोला जा रहा है कि मार्केट में सेल ऑफ चल रहा है और एफटीएक्स का कोलैप्स हुआ है। उसके बावजूद ये जो रॉक लेजेंड हैं जीन सिमोन्स, इन्होंने crypto को अभी भी होल्ड कर रखा है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो इन्हीं के बारे में बात की जा रही है, तो आप में से शायद ही इन्हें कोई पहचानता हो, तो चलो कोई बात नहीं, बट न्यूज़ है तो इसे एक बार देखते हैं। तो यहाँ पर देखो ये रॉक बैंड किस जो है उसके लीड सिंगर है, मतलब कि पॉपुलर शख्सियत है। इन्होंने कंफर्म किया कि ये अभी भी जो इनकी crypto होल्डिंग है उसको इन्होंने होल्ड कर रखा है, जबकि crypto विंटर चल रहा है, साथ ही साथ cryptocurrency exchange FTX का कोलैप्स हुआ है, बट उसके बावजूद इन्होंने कंफर्म किया कि मैंने अभी कोई भी अपनी होल्डिंग को सेल नहीं किया, मतलब मेरे पास जितनी होल्डिंग थी उसको मैंने अभी भी रखा हुआ है। अब इन्होंने बोला I am deep in crypto, मतलब कि मैं crypto का लॉन्ग टर्म इसका सेंस समझ सकते हो कि अगर इतने सारे सिचुएशन में इन्होंने नहीं सेल किया मतलब कि ये लंबे टाइम तक रहने वाले हैं, इनको इससे छोटी मोटी चीज़ों से फ़र्क नहीं पड़ता। फिर इन्होंने बोला I believe in it, मैं इसमें विश्वास रखता हूँ, मतलब कि अच्छे दिन आएंगे और फिर से crypto आपको अपना पिक पे होगा और अगेन से मार्केट फिर से बुल रन होगा। अब यहाँ पे इन्होंने ये सारी चीज़ खुद कंफर्म की है। अब साथ ही साथ थोड़ा आगे बढ़ें तो यहाँ पर इन्होंने बोला कि इनके पास बहुत तरह की cryptocurrencies हैं जिसमें बिटकॉइन भी है, इथेरियम भी है, तो ये तो पॉपुलर है इसलिए यहाँ पे नाम इसका शेयर कर दिया गया। और भी इनके पास बहुत सारी इनके पोर्टफोलियो में cryptocurrencies है। और आगे इन्होंने बोला personally I am holding but everybody should do their own due diligence. यहाँ पर इन्होंने अब बोला है कि मैंने तो खुद के लिए बताया कि मैं अपना होल्डिंग जो है उसको मैं अभी भी रखा हुआ हूँ, मैंने अभी सेल नहीं किया है, लेकिन बाकी लोग अपने बारे में खुद निर्णय ले सकते हैं, अपने बारे में खुद सोच सकते हैं, उनको क्या करना है, होल्डिंग रखना है, सेल करना है, व्हाटएवर। तो चलो फ्रेंड्स बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो बालाजी श्रीनिवासन ने कुछ बातें कही हैं, एक तरह से कमेंट की है या अपनी ओपिनियन दी है। यहाँ पर एफटीएक्स को लेकर इन्होंने बोला कि जो एफटीएक्स का ये कोलैप्स हुआ ये किस चीज़ का फेल्योर है, तो ये स्टेट का फेल्योर है, ये सिर्फ और सिर्फ एफटीएक्स का नहीं, ये स्टेट का फेल्योर है। अब यहाँ पे इन्होंने बोला कि यूएसडी जो बैंक अकाउंट्स है उसको क्या होना चाहिए, तो फ्रोजन होना चाहिए। और या आने वाले टाइम में इनको ऐसा लगता है कि ये कहाँ पहुँच जाएगा, तो वर्थलेसनेस मतलब लगभग जीरो के बराबर, इसकी कोई कीमत कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। जैसे कि पिक्चर में आप दिखा रहे हो, देख सकते हो पटाखा के अंदर सारे नोट को चिपकाया गया, पटाखा फटा, नोट मतलब ख़त्म। तो फ्रेंड्स आप थोड़ा सा नीचे आएंगे और डिटेल्स में बात करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो एंजल इन्वेस्टर हैं ये बालाजी श्रीनिवासन, इन्होंने कहा कि जो crypto एक्सचेंज एफटीएक्स का कोलैप्स है इसको किस तौर पे ट्रीट करना चाहिए, इसको किस तौर पे देखना चाहिए, तो ये स्टेट फेल्योर के तौर पे देखना चाहिए। अब यहाँ पे इन्होंने वार्न किया, चेतावनी दी कि एक दिन जो यूएस डॉलर बैंक अकाउंट्स हैं, मतलब यूएस डॉलर को वहीं आप मेनली फोकस कर सकते हो कि वो क्या हो जाएंगे, तो वो फ्रोज हो जाएंगे या फिर वो वर्थलेसनेस तक पहुंच जाएंगे, मतलब जीरो के बराबर पहुंच जाएंगे, मतलब उनकी कोई अहमियत कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी, सब ख़त्म हो जाएगा।
अब यहाँ पे इन्होंने आगे बोला will show no interest in prosecuting, कि जो भी अथॉरिटीज़ हैं वो इन चीज़ों पर अभी काम करने में इंटरेस्ट नहीं दिखा रहे हैं, या फिर धीरे धीरे डॉलर के प्रति लोगों की इंटरेस्ट जो है वो कहीं ना कहीं कम हो रही है। अब यहाँ पे इन्होंने आगे बोला डेट वर्ल्ड इज कमिंग, कि वो दुनिया या वो जो काल है, वो समय जो है, वो संसार हमारे लिए आने वाला है या आ रहा है, जिसकी हमें ज़रूरत है, मतलब एक अल्टरनेटिव की। तो यहाँ पे दो बातें इन्होंने ट्रिकी वे में कह दी। पहले तो यहाँ पे यूएस डॉलर को साफ साफ बोला, यहाँ पे ट्रिक कोई नहीं था, एकदम खुल के कि ये जो है आने वाले समय में ख़त्म हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, कोई वैल्यू नहीं रह जाएगी। उसके अलावा एफटीएक्स के बारे में बोला कि एफटीएक्स का जो कोलैप्स हुआ यह यूएस का, इन्होंने ही बोला यूएस का ये हार है, मतलब यूएस की फेल्योर ये प्रूव करता है, इसको इस तरह से आपको ट्रीट करना चाहिए, ये एफटीएक्स एक्सचेंज की जो फेल्योर थी। अब इन्होंने बोला कि एक नए अल्टरनेटिव की ज़रूरत है, तो आप अब यहाँ पे खुद समझो कि ये किधर इशारा कर रहे हैं, कैसी अल्टरनेटिव की बात कर रहे हैं। तो चलो फ्रेंड्स अब बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो जो रिसर्च है वो शो करती है, मतलब कि दर्शाती हैं, दिखाती हैं कि जो सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेज हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा विजिट देखने को मिले। विजिट मतलब लोग वहाँ पर सबसे ज़्यादा पहुँचे, ऐसा देखने को आया है। इस साल की अगर बात करें, अब कहाँ से, तो यहाँ पर कुछ जगह के नाम बताए जा रहे हैं, जैसे अमेरिकन्स, अमेरिका के जो निवासी हैं, कोरियन जो हैं और जो रशियन हैं, यहाँ से सबसे ज़्यादा विजिट देखने को मिला है। अब थोड़ा आएंगे डिटेल में, तो यहाँ पर देखो बोला जा रहा है जो आपको यूनाइटेड स्टेट, साउथ कोरिया और रशियन फेडरेशन के जो आपको रेसिडेंट्स हैं, मतलब वहाँ के जो निवासी हैं, उनको देखा गया कि वो काफ़ी ज़्यादा फ्रीक्वेंट यूजर्स के तौर पे देखे गए हैं। कहाँ पर, तो जो सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेज हैं इस साल की अगर हम लोग बात करें। अब यहाँ पर ये चीज़ें जो आई हैं एक स्टडी के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है, उसी के अनुसार ये चीज़ें यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं। तो फ्रेंड्स अब आगे बढ़ते हैं। The finding comes after the spectacular crash of FTX, one of the largest such platforms, amid tightening regulations, fewer new users. तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि अभी जो आपका ये क्रैश हुआ एफटीएक्स का और जो भी बहुत सारे जो फाइंडिंग निकल कर आए इसी के दौरान निकल आए और इसी के बाद निकल कर आए हैं। तो फ्रेंड्स अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, अब यहाँ पे ये बोला जा रहा है one of the largest such platform, मतलब ये क्रैश के बारे में बात की जा रही है कि जो एफटीएक्स जो कि एक लार्जेस्ट प्लेटफॉर्म में से एक था जिसकी क्रैश हुई और उसके बाद से जो रूल रेगुलेशंस है जिसको टाइट करने के लिए बात किया गया और यहाँ पे ये सारी चीज़ें मतलब स्टडी जो है इसी के बाद थोड़ा सा ये भी क्लियर हो पाया, कुछ चीज़ें सामने में निकल कर आ पाई कि जो सेंट्रलाइज्ड है उसके तरफ लोग जो ज़्यादा ज़्यादा मूव कर रहे हैं, मतलब उस एक्सचेंज पे लोगों का जो ट्रस्ट है वो ज़्यादा बढ़ता हुआ आ रहा है। अब यहाँ पे एक ग्राफ दिखाई जा रही है जिसको आप एक नज़र देख सकते हो कि किस किस जगह से कितने कितने परसेंट जो है वो लोग किस तरह से निकल कर आ रहे हैं। अब थोड़ा सा और हम लोग अगर डिटेल में बात करेंगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी, लेकिन हम लोग उतनी डिटेल में फ्रेंड्स बात नहीं कर पाएंगे। तो चलो बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स अब बात करें इस वाले न्यूज़ के ऊपर, तो यहाँ पर देखो जो कांस्टेंट लगातार जो ब्लैकआउट निकल कर आ रहा है उसने क्या किया है, तो Cryptocurrency माइनिंग पे जो इन्वेस्टमेंट है लोगों की क्यूबा के अंदर में, उसको एक तरह से बर्बाद कर दिया है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे चीज़ें जो हैं क्यूबा के अंदर में बहुत पहले ठीक थी थोड़ी सी, अभी बहुत ज़्यादा दयनीय या फिर बहुत ज़्यादा दिक्कत में चल रही है माइनिंग को लेकर। अब यहाँ पे बोला जा रहा है कि सेवरल जो बहुत सारे जो छोटे-छोटे इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने क्या कर रखा है, तो अपना इन्वेस्टिंग जो है कर रखा है crypto माइनिंग में, तो उनको इस ब्लैकआउट जो हो रही है बार बार उसके कारण से crypto माइनिंग एक तरह से अच्छे से काम नहीं कर पा रहे, वो अच्छे से क्या कर पा रहे हैं, ऑपरेट नहीं कर पा रहे हैं। जो भी उनके रिस्क में जो भी उनके इन्वेस्टमेंट, इन्वेस्टमेंट हुए हैं, मतलब आपको पता है जो माइनिंग वाले लोग होते हैं उनके भी इन्वेस्टमेंट अच्छे खासे होते हैं, वो, वो भी पार्ट पुर्जा जो टूल्स होते हैं उसमें अच्छे खासे इन्वेस्टिंग करके रखते हैं और फिर ऑपरेट करते हैं, माइनिंग करते हैं और उसी से फिर उनको रिवार्ड वगैरह रेवेन्यू मिलता है। तो यहाँ पर यही सारी चीज़ें जो है नहीं हो पा रही, काफ़ी दिक्कत आ रही है। और यहाँ तक कि सिर्फ इसी माइनिंग में नहीं, ये जो ब्लैकआउट्स आ रहे हैं इसके कारण जो टेली कम्युनिकेशंस है उसमें भी दिक्कत आ रही है। और जो पावर ग्रिड आप समझ रहे हैं, जो टेली कम्युनिकेशन मतलब कि इलेक्ट्रिसिटी की जो शॉर्टेज या बहुत तरह की जो दिक्कत आ रही है, और साथ ही साथ गवर्नमेंट भी कुछ ना कुछ इसके जिम्मेदार है वहाँ के, तो ये सारी चीज़ बहुत सारी दिक्कत पैदा कर रही है। अब फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे और भी डिटेल्स में आपको चीज़ें देखने को मिलेगी जिसको मैं पढ़ने वाला नहीं हूँ क्योंकि हम लोग बढ़ेंगे अगले न्यूज़ के लिए। आप यहाँ पर देख लो थोड़ा बहुत, और बाकी और चीज़ें आपको नीचे आएंगे तो और भी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। तो साफ तौर पर बात यही था कि लोगों ने crypto माइनिंग फील्ड में बहुत सारे इन्वेस्टिंग कर रखा है, लेकिन अब वहाँ पे वो ऑपरेट ही नहीं कर पा रहे हैं, वो अपने काम को कर ही नहीं पा रहे, अपने जॉब को कर ही नहीं पा रहे हैं। तो यही बस मेन दिक्कत है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो जो नोबल आपको लॉरिएट बेन बर्नानके, बड़ा लंबा, लंबा सा नाम है, नाम है सॉरी, इन्होंने क्या किया, Cryptocurrency के ऊपर ब्लास्ट मतलब फूटे हैं Cryptocurrency के ऊपर में ये बोले हैं। इन्होंने बोला कि जो टोकन्स हैं वो अभी भी अपने आप को प्रूफ नहीं कर पाई या अपने आप को दिखा नहीं पाई कि वो क्या इकोनॉमिक वैल्यू रखते हैं, मतलब उनकी कोई इकोनॉमिक वैल्यू भी है या नहीं, इसको अभी तक वो दर्शा नहीं पाए हैं। तो फ्रेंड्स थोड़ा सा नीचे आते हैं, अब बात करते हैं डिटेल्स में। तो ये है एक फॉर्मर चेयरमैन किसके, तो फेडरल रिजर्व के। साथ ही साथ ये 2022 की नोबेल प्राइज इकोनॉमिक्स में जो मिलती है उसके विजेता भी हैं। इन्होंने रिसेंटली क्या किया है, तो जो Cryptocurrency की कॉन्सेप्ट है उसके ऊपर एक तरह से सवाल खड़ा किया है, उसके ऊपर एक तरह से टिप्पणी की है, उंगली उठाई है। अब इन्होंने जो इंटरव्यू इनकी हुई थी आपको एक बहुत पॉपुलर जो स्वीडिश जर्नल है उन्हीं के साथ में इनकी इंटरव्यू हुई। उसी दौरान इन्होंने बोला कि Cryptocurrency अभी तक अपने आप को प्रूव नहीं कर पाया, आखिर Cryptocurrency की इकोनॉमिक वैल्यू क्या है इसको अभी तक Cryptocurrency ने नहीं बता पाया। तो यही सारी चीज़ें यहाँ पे इन्होंने बोला है और इसी के बारे में ये न्यूज़ है। नीचे आएंगे तो डिटेल्स में और सारी चीज़ें निकल कर आएंगी, बट मेन जो चीज़ें था उसको हम लोग उसको लगभग हम लोगों ने कवर कर लिया। तो चलो बढ़ते हैं अगले न्यूज़ के लिए।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखो जो crypto एक्सचेंज आपको बाईबिट है, इसने क्या किया है, नए रेस्ट्रिक्शंस जो है अनवेरीफाइड यूजर्स के लिए लाए हैं। मतलब बाईबिट crypto एक्सचेंज है, इसने कुछ नए रेस्ट्रिक्शंस मतलब प्रतिबंध लगाए हैं। किसके लिए ये प्रतिबंध है? तो उन यूजर्स के लिए है जिन्होंने अपने आप को वेरीफाई नहीं कर रखा है, अनवेरीफाइड है। अब यहाँ पे इन्होंने क्या किया है तो विड्रॉल लिमिट को अपडेट कर दिया है। मतलब पहले विड्रॉल लिमिट कुछ और होगी, अब उसको अपडेट करके कुछ और कर दिया होगा जो अनवेरीफाइड यूजर्स हैं उसके लिए। तो यहाँ पर देखो फिर से पढ़ते हैं थोड़ा सा। तो इन्होंने अनाउंसमेंट किया है, इनकी जो अपकमिंग चेंजेज है जो कि है नो योर कस्टमर, मतलब जो इनकी केवाईसी पॉलिसी है उसमें थोड़ी सी इन्होंने बदलाव की है, जो कि क्या करेगा तो सर्टेन ऑपरेशंस जो है अनवेरीफाइड कस्टमर्स के लिए उसको लिमिट करेगा। मतलब जिसने केवाईसी कर रखा है, जिसने अपने आप को वेरीफाई कर रखा है, उसके लिए कोई दिक्कत नहीं है, उसके लिए जो चीज़ें जैसे चल रही हैं वैसे चलेंगी। लेकिन जिन्होंने अपने आप को वेरीफाई नहीं कर रखा है उनके लिए ये जो नई अपनी रेस्ट्रिक्शंस ला रहे हैं उसमें कुछ चीज़ें उनके लिए और कम कर दी जाएगी। उनको जो सुविधा अभी तक दी जा रही थी अनवेरीफाइड यूजर्स को, उनको सुविधाएँ और घटाई जाएंगी। अब यहाँ पे देखो तो बोला जा रहा है stricter requirements concern coin purchase with fiat money, NFT transactions and withdrawal limits. तो ये इन सारी चीज़ों पे जो रेस्ट्रिक्शंस है वो देखने को मिलेंगे। जो कॉइन परचेज थे उसके ऊपर में थोड़ी सी लिमिट देखने को मिलेगी और ज़्यादा स्ट्रिक्ट रिक्वायरमेंट होगा, एनएफटी ट्रांजेक्शन्स को लेकर होगा, और विड्रॉल जो लिमिट है इनकी उसे भी रिड्यूस किया गया होगा। अब थोड़ी डिटेल्स में आएंगे तो यहाँ पे सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, बट जो बाईबिट के यूजर्स होंगे वो गूगल कर लेंगे, उसको सारी चीज़ें देखने को मिल जाएगी, या फिर बाईबिट का जो ऐप है ऑफिशियल वहाँ पर ही सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी। तो चलो फ्रेंड्स अभी के लिए फ़िलहाल इतना रहने देते हैं, क्योंकि लगभग मार्केट में अभी के टाइम पर ज़्यादा न्यूज़ था ही नहीं। जितनी न्यूज़ मुझे दिखी, जो काम की दिखी, मैंने लगभग सबको सब्सक्राइब सॉरी सबको आपको बता दिया है। तो चलो फ्रेंड्स जल्दी से वीडियो को लाइक करो और चैनल पर जो लोग नए हैं सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगले वीडियो में।